तुलसी माला पहनने के लाभ। नंबर 1, तुलसी का पौधा घर में होता है तो सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। ऐसे में यदि आप तुलसी की माला को धारण कर लेते हैं तो आपके मन मस्तिष्क में भी सकारात्मक ऊर्जा पहुंचने लगेगी। नंबर 2, तुलसी की माला को धारण करते वक्त कुछ बातें ध्यान में रखनी होती है। उनमें से एक खास बात यह है कि तुलसी की माला को गंगा जल से शुद्ध करने के बाद ही पहनना चाहिए। नंबर 3, तुलसी की माला पहनने से ग्रह भी मजबूत होते हैं। यदि आपका बुध और गुरु कमजोर है तो इसे पहनने से फायदा मिलेगा। नंबर 4, यदि आप तुलसी की माला को धारण करेंगे तो माँ लक्ष्मी, विष्णु भगवान और भगवान श्री कृष्ण की विशेष कृपा होती है। नंबर 5, याद रहे कि तुलसी की माला धारण करने के बाद आप मांस मछली नहीं खा सकते हैं। आपको सात्विक भोजन ही ग्रहण करना चाहिए, तभी माँ लक्ष्मी की कृपा बरसेगी। नंबर 6, तुलसी की माला एक बार धारण करने के बाद भूल कर भी इसे अपने शरीर से कभी अलग ना करें, ये अशुभ माना गया है। नंबर 7, तुलसी की माला का जाप करने वाले ध्यान दें कि जिस माला का जाप करते हैं उसे भूल कर भी ना पहने। पहनने वाली माला और जाप करने वाली माला अलग अलग होनी चाहिए। नंबर 8, जिस एक माला का जाप हमेशा करते हैं उसी माला का जाप करना चाहिए, कभी दूसरी माला का जाप भूल कर भी ना करें। नंबर 9, तुलसी माला पहनने वाले को बुरे सपने, आतंक, हथियार, दुर्घटना, भूत और काले जादू से सुरक्षा मिलती है। मृत्यु के देवता यमराज भी व्यक्ति से सुरक्षित दूरी बनाए रखते हैं। नंबर 10, तुलसी माला पहनने से एकाग्रता में सुधार होता है और स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को दूर करने में मदद मिलती है। नंबर 11, आयुर्वेद के अनुसार तुलसी माला पहनने से गले की बीमारियां दूर रहती हैं। नंबर 12, जिन लोगों का दिमाग भटकता है या ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई होती है, उनके लिए तुलसी माला पहनने से मानसिक शांति मिलती है। नंबर 13, तुलसी माला पहनने वाले के जीवन में शांति और स्वास्थ्य लाती है, साथ ही आध्यात्मिक शुद्धता और बुरी आत्माओं से सुरक्षा भी सुनिश्चित करती है। नंबर 14, स्कंद पुराण के अनुसार तुलसी की माला पहनने वाले को उसके सबसे बुरे पापों से मुक्ति मिल जाती है। नंबर 15, तुलसी की माला को जाप करने के बाद उसे कपड़े में लपेटकर रख देना चाहिए। नंबर 16, ऐसा माना जाता है कि तुलसी माला पहनने से शरीर के भीतर रक्त परिसंचरण में सुधार करने में मदद मिल सकती है। नंबर 17, माना जाता है कि तुलसी माला पहनने से शरीर और दिमाग के बीच सामंजस्यपूर्ण संबंध बनाए रखने में मदद मिलती है। नंबर 18, तुलसी माला पहनने से आध्यात्मिक ऊर्जा बढ़ेगी और पहनने वाले को भगवान के करीब होने का एहसास होगा। नंबर 19, तुलसी माला पहनने वाले को मांसाहारी भोजन, प्याज और लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए। उसे शराब, धूम्रपान और जुए से भी बचना चाहिए। नंबर 20, तुलसी माला को कभी भी कंगन बनाकर नहीं पहनना चाहिए। नंबर 21, यदि आप रुद्राक्ष माला धारण करते हैं तो आपको तुलसी माला नहीं पहननी चाहिए। नंबर 22, तुलसी माला को धारण करने से पहले इसे शुद्ध अवश्य करें। माला को शुद्ध करने के लिए आप दूध और गंगा जल का प्रयोग कर सकते हैं। नंबर 23, तुलसी माला शरीर के रक्त परिसंचरण में सुधार करती है। नंबर 24, तुलसी एक अद्भुत पौधा है जो रक्तचाप को कम करता है और पाचन में सहायता करता है। नंबर 25, तुलसी माला को मन, शरीर और आत्मा को शुद्ध करने के लिए पहना जाता है। अगर सूख गया है घर में रखा तुलसी का पौधा तो तुरंत कर लें ये दिव्य उपाय। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे का विशेष महत्व है। तुलसी को पवित्र पौधा माना जाता है। माना जाता है कि जिस घर में तुलसी का पौधा होता है वहां पर हमेशा सुख समृद्धि के साथ सकारात्मक ऊर्जा अधिक पैदा होती है। तुलसी के पौधे की नियमित रूप से पूजा करने से सभी समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है। इसके साथ ही माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा बनी रहती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार तुलसी का पौधा भविष्य में आने वाली मुसीबतों का भी संकेत देता है, जैसे अचानक से सूख जाना। लाख जतन करने के बाद भी तुलसी का पौधा हरा नहीं हो पाता है। ऐसे में मन में सवाल आता है कि आखिर इस तुलसी के सूखे पौधे का क्या किया जाए। तो आइए दोस्तों, जानते हैं तुलसी के सूखे पौधे का किस तरह इस्तेमाल करके व्यक्ति सुख संपदा पा सकता है। मान्यता है कि हरा भरा तुलसी का पौधा अचानक सूख जाए तो इस बात का संकेत माना जाता है कि घर में कोई बड़ा संकट आने वाला होता है। लेकिन आपको बता दें कि कई बार बदलते मौसम के कारण भी तुलसी सूख जाती है। ऐसे में घबराने की जरूरत नहीं है। पुराणों में कई तरह के छोटे छोटे उपाय बताए जाते हैं। यदि आप कर्ज से परेशान हैं या आर्थिक संकट गहरा गया है तो कार्तिक माह में तुलसी का यह अचूक उपाय जरूर करें। इस उपाय से घर में धन समृद्धि में वृद्धि होगी और माता लक्ष्मी का आपको आशीर्वाद मिलेगा। तुलसी की सूखी लकड़ी का यह बहुत ही सरल उपाय है। यदि आपने आजमा लिया तो लक्ष्मी वृद्धि होगी।
नहाने के पानी में तुलसी की लकड़ी को डालकर स्नान करने से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। तुलसी की लकड़ी को नहाने के पानी में डालकर स्नान करने से व्यक्ति के भाग्य में वृद्धि होती है और राह में आने वाली हर बाधा दूर हो जाती है। तुलसी की लकड़ी से स्नान करने का यह उपाय आप किसी भी अमावस्या के दिन कर सकते हैं। माना जाता है कि अमावस्या के दिन यह उपाय करने से सोया हुआ भाग्य चमक जाता है। यह उपाय हर क्षेत्र में सफलता दिलाता है, जिससे जीवन भर आपको धन धान्य की कमी नहीं होगी। तुलसी की सूखी हुई लकड़ियों से दीपक जलाने से घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। इससे जीवन में सकारात्मकता आती है। तुलसी की लकड़ी को अगर हवन में उपयोग करेंगे तो घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा, आसपास का वातावरण शांतिमय होगा, घर सुख और सौभाग्य से परिपूर्ण होगा। तुलसी की लकड़ी को आप चंदन के जैसा घिसकर उसका लेप बना सकते हैं। शरीर के किसी भी जगह पर जलन महसूस हो रही है तो तुलसी की लकड़ी के लेप को लगा सकते हैं। इससे आपको ठंडक का एहसास होगा। तुलसी की लकड़ी को अगरबत्ती की तरह कपूर मिलाकर भगवान को अर्पण किया जा सकता है। उसके सुगंध से घर महक उठेगा। कार्तिक के महीने में शुक्ल पक्ष की एकादशी या त्रयोदशी को घर के पूजा स्थल या मंदिर में इस तुलसी की लकड़ी पर धागा लपेटें, बंडल को दीपक में बाती की तरह इस्तेमाल करें और शाम को इसको दीपक में प्रज्वलित करें तो यह उपाय आपके घर को धन से आच्छादित कर देगा। ऐसे में पूजा के बाद आपको गंगा जल में डालकर छिड़कने से घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। यह घर में खुशहाली भी लाता है। वहीं इसे लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी या पर्स में रखने से आर्थिक उन्नति होती है। इस दीपक को घर में जलाने से रोगों से मुक्ति मिलती है। आप भगवान विष्णु के आगे तुलसी की लकड़ी का दीपक जलाएं, इससे परिवार का स्वास्थ्य अच्छा होगा। भगवान कृष्ण को स्नान कराते समय रोज सूखी तुलसी के पत्ते पानी में डालने चाहिए। ऐसा करने से भगवान कृष्ण प्रसन्न होते हैं और अपनी कृपा बरसाते हैं। ऐसा करने से आपके जीवन में धन दौलत और सुख समृद्धि आएगी। भगवान कृष्ण को भोग लगाते समय मिठाई में सूखी तुलसी जरूर डालें। रोजाना इस उपाय को करने से आपको खूब लाभ मिलेगा, साथ ही जल्द ही आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार भी होने लगेगा। जानिए तुलसी के मंजरी के लाभ। सनातन धर्म में तुलसी के पौधे को बेहद ही शुभ माना गया है। तुलसी को मां लक्ष्मी का रूप माना जाता है। इस पौधे में कई आयुर्वेदिक गुण भी पाए जाते हैं। तुलसी की पत्ती, जड़ और बीज में कई गुण मौजूद होते हैं जो बेहद फलदायी होते हैं। ठीक इसी प्रकार तुलसी की मंजरी भी विशेष लाभकारी है। माना जाता है कि तुलसी के पौधे पर हरी मंजरी का आना शुभ होता है।
ज्योतिष शास्त्र में तुलसी की मंजरी के उपायों का उल्लेख किया गया है, जिनको करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और धन का लाभ मिलता है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं तुलसी की मंजरी से किए जाने वाले उपायों के बारे में। नंबर 1, अगर आपके विवाह में किसी तरह की कोई रुकावट आ रही है तो तुलसी की मंजरी को दूध में डालकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें। कहा जाता है कि इस उपाय को करने से शादी में आ रही बाधा दूर होती है और शादी के योग बनने लगते हैं। नंबर 2, यदि आपको लग रहा है कि आपके घर में नकारात्मकता है और आए दिन कलह होता है तो जल में तुलसी की मंजरी को मिलाकर छिड़काव करें। इससे न सिर्फ नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी बल्कि घर में सुख समृद्धि भी आएगी। नंबर 3, तुलसी की मंजरी को लाल कपड़े में बांधकर अपने घर में उस स्थान पर रख दें जहां आप अपना धन रखते हैं। ऐसा करने से आपके घर में मां लक्ष्मी का वास होता है और आपके पास कभी भी धन की कमी नहीं होगी। नंबर 4, हिंदू धर्म में शुक्रवार का दिन धन की देवी लक्ष्मी जी को समर्पित माना गया है। ऐसे में शुक्रवार के दिन तुलसी की कुछ मंजरियां तोड़कर एक पीले कपड़े में लपेटकर घर की तिजोरी या पर्स में रख लें। इससे व्यक्ति के धन लाभ के योग बनते हैं, जिससे व्यक्ति को धन धान्य की प्राप्ति होती है। नंबर 5, कई लोग बालकनी में बहुत से पेड़ पौधे रखते हैं। ऐसे में यदि आप पेड़ पौधे रखने की सही दिशा का ख्याल रखते हैं तो इससे आपको विशेष लाभ मिल सकता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार बालकनी में पेड़ पौधे, खासकर मंजरी वाली तुलसी को उत्तर पूर्व दिशा में रखना चाहिए। इससे व्यक्ति को आर्थिक समस्याओं से छुटकारा मिलता है। नंबर 6, पुराणों के अनुसार भगवान विष्णु को तुलसी बेहद ही प्रिय है। मान्यताओं के अनुसार भगवान विष्णु को मंजरी अर्पित करने से मोक्ष मिलता है और व्यक्ति को जन्म जन्मांतर के पापों से मुक्ति मिल जाती है। नंबर 7, भगवान शिव और भगवान गणेश पर तुलसी चढ़ाना वर्जित है, लेकिन इन पर आप तुलसी की मंजरी चढ़ा सकते हैं। तुलसी की मंजरी चढ़ाने से आपको पारिवारिक सुख का लाभ मिलेगा। यदि किसी व्यक्ति के जीवन में प्रेम की कमी है या उसकी शादी में बाधा आ रही है तो ऐसे व्यक्ति को भगवान शिव पर दूध में मंजरी मिलाकर अभिषेक करना चाहिए। आपके लिए यह उपाय लाभकारी रहेगा।